चार मॉमबत्यां, रात का समय था, चारो और घुपप अंधेरा छाया हुआ था, केवल एक ही कमरा प्रकाशित था, वहां चार मॉमबत्यां जल रही थी, चारो मॉमबत्यां एकांथ देख आपस में बाती करने लगी, पहली मॉमबत्यी बोली, मैं शांती हूँ, जब मैं इस कर मोंबत्ती बुझ गई। दूसरी मोंबत्ती भी अपने मन की बात कहने लगी। मैं विश्वास हूं। मुझे लगता है कि जूट, धोखा, फरेब, बेई मानी मेरा वजूद खत्म करते जा रहे हैं। ये जगह अब मेरे लायक नहीं रही। मैं भी जा रही हूं। इतना कह कर दूसरी मोंबत्ती भी बुझ गई। तीसरी मोंबत्ती भी दूब, खी थी। वो अब बोली, मैं प्रेम हूं। मैं हर किसी के लिए हर पल जल सकती हूं। लेकिन अब किसी के पास मेरे लिए वक्त नहीं बचा। स्वार्थ और नफरत का भाव मेरा स्थान लेता जा रहा है। लोगों के मन में अपनों के प्रती भी प्रेम भावना नहीं बची। अब ये सहना मेरे बस की बात नहीं। मेरे लिए जाना ही ठीक होगा। तहकर तीसरी मोंबत्ती भी बुझ गई। तीसरी बत्ती बुझी ही थी कि कमरे में एक बालक ने प्रवेश किया। मोंबत्त तक पूरा जलना था, लेकिन तुमने मेरा साथ छोड़ दिया, अब मैं क्या करूंगा, बालक की बात सुन चौथी मोमबत्ती बोली, घबराव नहीं बालक, मैं आशा हूँ और मैं तुम्हारे साथ हूँ, जब तक मैं जल रही हूँ, तुम मेरी लो से दूसरी मोमबत्तियों को जला सकते हो, चौथी मोमबत्ती की बात सुनकर बालक का धाधास बंद गया, उसने आशा की साथ शांती, विश्वास और प्रेम को पुना प्रकाशित कर लिया, सी, जीवन में समय एकसा नहीं रहता, कभी उजाला रहता है, तो कभी अंधिरा, जब जीवन में अंधकार आए, मन शांत हो जाए, विश्वास तगमगाने लगे और दुनिया पर आए लगने लगे, तब आशा का दीपक जला लेना, जब तक आशा का दीपक जलता रहेगा, जीवन में कभी अंधिरा नहीं हो सकता, आशा के बल पर जीवन में सब कुछ पाया जा सकता है, इसलिए आशा का साथ कभी ना छोड़े,